Chemistry Academy स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में पढ़ेंगे the product C in the following reaction. यहाँ पे स्क्रीन पे आपको एक रिएक्शन दिया नजर आ रहा है, तो उसमें पूछा गया है कि ये जो सी प्रोडक्ट है ये क्या होगी। यानी कि आपके पास एक अल्काइल हैलाइड दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अल्काइल हैलाइड है, उसका एक्वस एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाना है तो कोई ना कोई ए प्रोडक्ट बनेगी। ए प्रोडक्ट का सोडियम के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो बी प्रोडक्ट बनेगी। बी प्रोडक्ट का अगर मिथाइल आयोडाइड के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो सी प्रोडक्ट बनेगी। तो ये पूछा गया है कि बताएं सी प्रोडक्ट क्या होगी। आप सबसे पहले तो देखिए ये जो अल्काइल हैलाइड है ना, यानी कि C two H five B R, C two H five B R जो है ना, इसका हम लोगों ने रिएक्शन करवाना किसके साथ, एन ए ओ एच के साथ। अब होता क्या है कि एन ए ओ एच में से ये हमारे पास जो है ना एन ए बी आर ये यहाँ से बाहर चला जाता है और हमारे पास क्या बन जाता है, इथाइल अल्कोहल बन जाता है। यानी कि ये सी टू एच फाइव के साथ क्या अटैच हो जाता है, ओ एच अटैच हो जाता है और एन ए बी आर बाहर चला जाता है। इसका मतलब जो ए प्रोडक्ट है ना हमारे पास वो क्या बनेगा, इथाइल अल्कोहल बनेगा। अब इथाइल अल्कोहल तो बन गया ए। अब इथाइल अल्कोहल का सोडियम के साथ जब रिएक्शन करवाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं C two H five O H है, इसका हम लोगों ने जब सोडियम के साथ रिएक्शन करवाना है तो होगा क्या, ये वाला हाइड्रोजन बाहर चला जाएगा, एन इसकी जगह पर आकर अटैच हो जाएगा। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, C two H five O N A, क्या बनेगा, C two H five O N A बन जाएगा। इनकी ये बी प्रोडक्ट बन गई। अब उसका आगे रिएक्शन कराना मिथाइल आयोडाइड के साथ। जब हम इसका रिएक्शन करेंगे सी एच थ्री आई के साथ, मिथाइल आयोडाइड के साथ, तो इससे हमने देखना कौन सी प्रोडक्ट बनती है। तो इसमें से ये वाला एन ए इस आई के साथ मिल जाएगा, सोडियम आयोडाइड बाहर चला जाएगा, तो ये जो C two H five O है ना इसके साथ आकर कौन अटैच हो जाएगा, सी एच थ्री अटैच हो जाएगा। तो जब ये दोनों आपस में अटैच होंगे तो फॉर्मूला क्या बनेगा हमारे पास, फॉर्मूला हमारे पास बनेगा C two H five O, C two H five O, ये तो पहले ही था, उसके साथ कौन अटैच हो जाएगा, ये वाला सी एच थ्री आकर अटैच हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये जो प्रोडक्ट बनी है इसका नाम क्या होगा, ये इथाइल हो गया, ये मिथाइल हो गया। अब इथाइल और मिथाइल के बीच में ऑक्सीजन है तो इसका मतलब ये ईथर है, तो इसलिए इसका बी प्रोडक्ट यानी कि ऑप्शन जो है ना इथाइल मिथाइल ईथर, ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। यानी कि सी प्रोडक्ट जो होगी वो हमारे पास क्या होगी, इथाइल मिथाइल ईथर। उम्मीद है कि सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरा चैनल।